तो दोस्तों, हम मम्मियों के साथ ना एक बहुत ही कॉमन सी परेशानी है, वैसे दो परेशानी है। पहली ये कि बच्चों के लिए रोज़ रोज़ टिफ़िन बॉक्स में क्या बनाएँ, और दूसरी ये कि जब भी घर पर केले आते हैं ना, अगर कोई उन्हें नहीं खाता तो इस तरीके से वो सॉफ्ट हो जाते हैं, तो उसका क्या किया जाए। आज की वीडियो में मैं दोनों का सोल्यूशन लाई हूँ, एक ही वीडियो से आपकी दोनों परेशानियाँ सॉल्व हो जाएँगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आज की रेसिपी हम बनाएँगे ओवर कुक्ड बनाना से। कई बार बनाना जो हमारे पास रखे रहते हैं ना, वो सॉफ्ट होने लग जाते हैं, तो आप उनसे इस रेसिपी को बना सकते हैं। यहाँ पर आपने देखा, मैंने यहाँ पर ओवर कुक्ड बनानास लिए हैं, दो बनाना लिए हैं। उनको इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में पहले हम कट कर लेंगे और फिर इसे हम डालेंगे एक मिक्सर या फिर किसी भी ब्लेंडर जार में आप इसे ऐड कर सकते हैं। उसके साथ ही दोस्तों, इस रेसिपी में मिठास आए और ये रेसिपी और ज़्यादा हेल्दी हो जाए, उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं डेट्स। सात से आठ डेट्स लिए हैं। डेट्स के जो बीज हैं वो हम निकाल देंगे। ये सॉफ्ट वाले जो डेट्स होते हैं ना, जो ज़्यादा मीठे लगते हैं बच्चों को, वो वाले हमें यहाँ पर इस्तेमाल करने हैं। अब यहाँ पर देखिए, बनाना एंड डेट्स को मैंने पीस लिया है और इसकी एक परफेक्ट सी प्यूरी बनाकर मैंने यहाँ पर रेडी कर ली है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। दोस्तों, आप इस रेसिपी को गेहूँ के आटा से भी बना सकते हैं, मैदा से भी बना सकते हैं, या फिर दोनों की जो क्वांटिटी है ना, उनको आधा आधा करके भी बना सकते हैं। मैं बच्चों के लिए हेल्दी वे में बनाती हूँ तो मैदा का इस्तेमाल नहीं करती। फिर हम क्या करेंगे ना, इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप दूध और इसे ढक्कन लगाकर इसे पीस कर तैयार कर लेंगे। दूध की जो क्वांटिटी है ना, वो आपको थोड़ा-थोड़ा करके ग्रेजुअली ऐड करते जाना है। एक साथ ही बहुत सारा दूध ऐड नहीं करेंगे, वरना जो ये मिश्रण है ना, ये पतला हो जाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप इसमें दूध डाल दीजिए और इसका जो मिश्रण होना चाहिए ना, वो स्मूथ टेक्सचर का हो पर गाढ़ा हो, इस बात का ध्यान देना है। बहुत ज़्यादा पतला इस मिश्रण को हमें बिल्कुल भी नहीं करना। इसको बनाने में मैंने अप्रोक्सीमेट एक कप के करीब दूध का इस्तेमाल किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह का जो मिश्रण है, जो घोल है हमने बनाया है, एकदम स्मूथ है, पोरिंग है पर गाढ़ा भी है। मैं आपको यहाँ पर एक बाउल में ट्रांसफ़र करके दिखा रही हूँ, उससे क्या आपको एक परफेक्ट अंदाज़ा लगेगा कि आपको बिल्कुल इसी तरीके का मिश्रण जो है वो बनाकर रेडी करना है। अच्छा, एक और बात, अगर आपके बच्चे थोड़े ज़्यादा नखरेलू हैं तो आप डेट्स की जगह पर चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इस मिश्रण में डालेंगे एक टीस्पून से भी काफ़ी कम, मतलब एक से दो पिंच हमने इसमें डाला है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा जो खाने वाला मीठा सोडा होता है ना, हमारे घरों में हमेशा अवेलेबल होता है, वो इसमें ऐड करेंगे और हल्के हाथों से इसे नीचे तक कलछी चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो इसमें क्या होगा, एक एयर बन जाएगी, ये जो आटा है थोड़ा सा फूल जाएगा अब बस फटाफट से हम इसके पैनकेक्स बनाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, पैनकेक एक ऐसी रेसिपी है ना जो बच्चों को बहुत पसंद आती है, बट मैं ना उसे बहुत ही हेल्दी वे में बनाती हूँ ताकि मेरे बच्चे जो खाएँ वो हेल्दी भी हो और उनके लिए कुछ डिफरेंट सा ऑप्शन भी हो जाए, बनाना भी हमारे वेस्ट ना हो। इसके लिए हमने क्या करना है ना, एक पैन गरम कर लेना है, कोई भी नॉन स्टिक या तो फिर तवा ले लेना है, उस पर हम डालेंगे देसी घी। आप यहाँ पर ऑयल मत इस्तेमाल कीजिए, देसी घी का यूज़ कीजिए तो इसका जो टेस्ट है ना वो बदल ही जाएगा। अब बस क्या करना है ना, एक एक कलछी भरकर इस तरीके से इसे तवे पर डालना है। तवा हमारा मीडियम फ्लेम पर गर्म हो चुका है, बहुत ज़्यादा गर्म भी ना हो और बहुत ज़्यादा ठंडा भी ना हो। अगर बहुत ज़्यादा गर्म आप लेंगे ना तो ये सारे पैनकेक्स जो है ना फैल जाएंगे। ठंडा होगा तब भी इस स्टेज पर ये प्रॉपरली कुक नहीं हो पाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर गर्म हो तवा हमारा, हल्का सा घी डालिए और ये सारे पैनकेक्स को डाल दीजिए। गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो टू मीडियम रखेंगे। धीमी आंच पर इसे हम पहले एक साइड से अच्छा सा कुक कर लेंगे, फिर दूसरे साइड से भी कुक करेंगे। इस तरीके से मैं इसे इसलिए फैला रही हूँ क्योंकि हमें यहाँ पर जो पैनकेक्स बनाने हैं ना वो बहुत ज़्यादा मोटे ना हो, पतले होते हैं तो बढ़िया लगते हैं, खाने में सॉफ्ट भी लगते हैं और अंदर तक बहुत अच्छे से कुक हो जाते हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया था तो इसके अंदर कैसे बबल्स आ गए हैं, बहुत अच्छा लगता है ये। अब यहाँ पर एक साइड से कुक हो चुके हैं, दूसरे साइड से फ्लिप करते हैं और दोनों साइड से अलटते पलटते हुए बढ़िया क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक इन पैनकेक्स को हम कुक कर लेंगे। दोस्तों, मेरे बच्चों को ये इतने ज़्यादा पसंद है ना कि पराठों के कंपेयर में ये पैनकेक्स आते हैं मेरे घर में, उनको सबको पसंद आते हैं और इतने हेल्दी वे से बनते हैं ना कि मुझे भी पसंद आते हैं। मुझे लगता है हाँ मेरे बच्चे कुछ अच्छा हेल्दी खा रहे हैं और कुछ डिफरेंट भी हो जाता है। बच्चों के लिए क्या, बड़ों के लिए भी आप इस रेसिपी को बनाएंगे ना तब भी सबको बहुत पसंद आएगा। और सबसे अच्छी बात बताऊँ क्या है, इसको बनाने में हार्डली आपको 15 से 20 मिनट लगेंगे, बस उससे ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगने वाला। तो कम समय में आप ये रेसिपी बनाकर रेडी कर पाएंगे। अब आप देख सकते हैं ये सारे पैनकेक्स मैंने दोनों साइड से कुक कर लिए हैं और इनका जो रंग है वो अच्छा सुनहरा हो चुका है और बढ़िया से अंदर तक कुक हो चुके हैं। तब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। आप इन्हें ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, ये बहुत अच्छे लगते हैं। बट अगर आप थोड़ा सा और फ्लेवरफुल करना चाहें तो थोड़ी सी इसके ऊपर आप हनी डाल लें। एंड ट्रस्ट मी, इसका फ्लेवर इतना कमाल का है ना कि आपके बच्चे हमेशा इस रेसिपी को मांगेंगे। मैं आपके साथ एक बहुत अच्छी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर करें। बाय।